हेलो बच्चों, मैं हितांशु त्रिवेदी आपका वेलकम करती हूँ Union Pathsala में और biology क्लास में। तो आज की biology क्लास में हम biology इंट्रोडक्शन का लास्ट और बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट देखेंगे, जो कि है IMPORTANCE OF BIOLOGY, यानी biology का हमारे लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस है, हमें biology क्यों पढ़नी चाहिए। ओके, तो चलिए देखते हैं क्यों पढ़नी चाहिए biology हमें। तो पहला पॉइंट है helps to understand ourselves better and to realize the meaning of being life. तो ये पॉइंट क्या कह रहा है कि biology हमें हेल्प करता है अपने बॉडी को, आवरसेल्व्स यानी अपने बॉडी को समझने में, ठीक है, कि हमारी बॉडी कैसे फंक्शन करती है। ओके, या किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी कैसे फंक्शन यानी कैसे काम करती है, उसे कौन समझने में हेल्प करता है? biology हेल्प करता है। ओके, biology हर जगह है। हमारा हार्ट बीट कर रहा है, हम हर समय ब्रीथ कर रहे हैं, हम जो भी खाना खा रहे हैं वो डाइजेस्ट हो रहा है, हमारे ब्लड में, अ, वो न्यूट्रिएंट्स मिलते जा रहे हैं हमारे जो भी हम खाना खा रहे हैं उससे, और हमें एनर्जी मिल रही है उस खाने से। तो ये हर समय चलते रहता है। ओके, प्रोसेसेस हमारी बॉडी में चलते रहते हैं, ठीक है, इसे ही biology कहते हैं। ओके, सेकेंड पॉइंट है enables us to understand the importance of resources around us and how to use them judiciously. हम जानते हैं नेचुरल रिसोर्सेज के बारे में, है ना, ऐसे रिसोर्सेज जो हमें नेचर ने दिए हैं, ठीक है। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं नेचुरल रिसोर्स का, वाटर। हम जानते हैं वाटर की हमारे लाइफ में कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। अगर वाटर नहीं रहेगा तो हम ज़िंदा नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो biology की मदद से, biology की मदद से हमें पता चलता है कि हमें नेचुरल रिसोर्सेज जैसे कि वाटर का कैसे यूज़ करना चाहिए, नेचुरल रिसोर्सेज का कैसे सही तरीके से यूज़ करना चाहिए, ताकि हमारी आने वाली जनरेशन्स के लिए भी ये नेचुरल रिसोर्सेज अवेलेबल रहे, है ना। नेचुरल रिसोर्सेज ऐसा तो नहीं है कि अनलिमिटेड है, एक न एक दिन ये ख़त्म हो जाएंगे। तो अगर हम, अगर हम ये नेचुरल रिसोर्स का एग्जाम्पल जैसे पानी आज ठीक से यूज़ नहीं करेंगे तो हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए पानी नहीं बचेगा, तो उनके लिए पृथ्वी पर सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो biology, biology हमें समझाता है कि नेचुरल रिसोर्सेज को हम किस तरह से यूज़ करें, उनकी क्या इम्पोर्टेंस है हमारे लाइफ में। ओके, उसके बाद देखते हैं third point, makes us cognizant of our role and responsibility towards our planet and the ecosystem which we live in. Okay, cognizant का मतलब है अवेयर यानी जागरूक, ठीक है। तो ये पॉइंट क्या कह रहा है कि biology जो है वो हमें जागरूक करता है, किस लिए? कि हमारा क्या रोल है, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिस प्लेनेट में हम रह रहे हैं उसके प्रति। अब आप ये सोचिए, हर इंसान, हर इंसान क्या चाहता है कि हमारी बॉडी हेल्दी रहे, हम अच्छे वातावरण में रहे, हमें शुद्ध खाना मिले, शुद्ध पानी मिले, शुद्ध हवा मिले, है ना? क्यों? ताकि हमारी बॉडी अच्छे से काम कर सके, हम हेल्दी रहे। वैसे ही हमें अपने प्लेनेट को भी हेल्दी रखना है, ये हमारा रोल है, ठीक है। जैसे बॉडी हमारा घर है तो हमें उसे अच्छे से रखना है, वैसे ही ये प्लेनेट जहाँ हम रह रहे हैं ये हमारा घर है, ओके। जिस इकोसिस्टम में, जिस पर्यावरण में हम रह रहे हैं वो हमारा घर है। तो हमारा क्या रोल है कि अपने प्लेनेट को अच्छे से रखे, साफ सुथरा रखे, ओके। ये पॉइंट ये कहता है। अब नेक्स्ट पॉइंट है helps us understand how organisms interact with each other in the environment. यानी biology हमें बताता है कि जो भी ऑर्गेनिजम्स हैं वो आपस में कैसे इंटरैक्ट करते हैं। देखिए, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है ना, कोई भी ऑर्गेनिज्म नेचर में या नेचुरल वर्ल्ड में अकेला नहीं रह सकता है, ओके, अकेला नहीं रह सकता है, ठीक है। अकेला क्यों नहीं रह सकता है? वो जिंदा ही नहीं रह पाएगा। किसी भी ऑर्गेनिज्म को इस पृथ्वी में जिंदा रहने के लिए, सरवाइव करने के लिए किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म की ज़रूरत है, ठीक है, ताकि वो उससे इंटरैक्ट कर सके। किस लिए? अपने सर्वाइवल के लिए, ओके। तो biology हमें ये बताता है कि कैसे ऑर्गेनिजम्स आपस में या जिस इन्वायरमेंट में वो रह रहे हैं उससे इंटरैक्ट करते हैं ताकि वो सरवाइव कर सके उस इन्वायरमेंट में, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है helps us to maintain a healthy lifestyle, ठीक है। biology हमें क्या बताता है कि कैसे हम एक हेल्दी लाइफस्टाइल मेंटेन कर सकते हैं, ठीक है। कैसे?
तो आपने न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ा ही होगा, है ना? न्यूट्रिशन यानी जो भी भोजन हम खाते हैं, ठीक है, उससे हमें जो भी न्यूट्रिएंट्स प्राप्त होते हैं, ठीक है। आप न्यूट्रिएंट्स के बारे में जानते होंगे, फैट्स हो गया, प्रोटीन हो गया, है ना। इनके बारे में आपने सुना ही होगा कि कितने ज़रूरी होते हैं हमारे शरीर के लिए, कार्बोहाइड्रेट्स हो गए एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स के बारे में हमें कौन बताता है? Biology बताता है। इनका क्या रोल है, इन्हें हमें कितनी मात्रा में लेना चाहिए शरीर में, है ना, ये हमें कौन बताता है? तो biology बताता है। ओके, तो biology ऐसे हमें कैसे हेल्प करता है? एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीने में, ठीक है। उसके बाद लास्ट पॉइंट है, makes us understand about various diseases, their cause, transmission and treatment. अगर हम biology नहीं पढ़ेंगे तो हमें किसी बीमारी के बारे में कैसे पता चलेगा? आज जो डॉक्टर्स डिजीजेस ट्रीट करते हैं, ठीक है, तो लास्ट पॉइंट क्या है? Makes us understand about various diseases, their cause, transmission and treatment. तो biology हमें क्या बताता है कि क्या कौन सी डिजीज़ है, कैसे हुई है, कैसे फैली है और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर हमने biology नहीं पढ़ी होती तो हम किसी बीमारी के बारे में नहीं जान पाते, ठीक है, और ना ही उसे कभी ठीक कर पाते। आज जितने भी डॉक्टर्स हैं, अगर उन्होंने biology ही नहीं पढ़ी होती तो वो डॉक्टर्स नहीं बन पाते, वो बीमार लोगों को ठीक नहीं कर पाते, बीमारी का पता नहीं लगा पाते। जैसे कोविड नाइन्टीन का ही एग्जाम्पल ले लीजिए, ठीक है, कोविड नाइन्टीन का एग्जाम्पल ले लीजिए। अगर डॉक्टर्स ने biology नहीं पढ़ी होती, अगर biology ने हमें वायरस के बारे में नहीं बताया होता तो हमें कैसे पता चलता कि ये कोविड नाइन्टीन कैसे हुआ है या कैसे फैलता है या उसे कैसे ट्रीट किया जा सकता है। ओके, तो biology हमें क्या बताता है कि कोई भी बीमारी है, वो कौन सी बीमारी है पहले तो, ठीक है, वो कैसे हुई है, यानी बैक्टीरिया से हुई है, वायरस से हुई है, ठीक है, कैसे फैली है, है ना, यानी हवा यानी एयर के थ्रू फैली है या वाटर के थ्रू फैली है या और किसी रीज़न के वजह से फैली है, या उसे उसके बाद लास्ट में क्या है, उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो ये सब कौन हमें बताता है? Biology, है ना। Biology पढ़ के ही हमें इन सब के बारे में पता लगता है, ठीक है। तो I hope आपको biology की इम्पोर्टेंस समझ में आ गई होगी। ओके, तो video पसंद आए तो video को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उन्हें भी biology के इम्पोर्टेंस के बारे में पता लग सके, और Union Pathsala को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye bye, take care.